मुख्यमंत्री बनने की रेस जारी है। जी हां, आज चार राज्यों में काउंटिंग सुबह से लगातार जारी है। ऐसे में चौंका देने वाले आंकड़े सामने आ रहे हैं। जहां छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार बनती हुई नजर आ रही है, तो वहीं मध्य प्रदेश में बीजेपी क्लीन स्वीप कर रही है। राजस्थान में कांटे की टक्कर, वहीं तेलंगाना में कांग्रेस को लगातार बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है। तो ये बड़ी जानकारी News World India आप तक पहुंचा रहा है। आपको बता दें कि फिलहाल शुरुआती रुझान जो है वो आने शुरू हो चुके हैं। ऐसे में लगातार अपडेट ये सामने आ रही है कि बीजेपी को मध्य प्रदेश में बहुमत मिल रहा है और बड़े मार्जिन के साथ बीजेपी जीतती हुई नजर आ रही है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं किस तरह से राज्य की मैं बात करूं तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस चौरानवे, बीजेपी 131, अन्य एक पर नजर आ रही है। वहीं राजस्थान में 105 पर बीजेपी, 78 पर कांग्रेस और 12 अन्य अभी तक जो आंकड़े सामने आए हैं। छत्तीसगढ़ की हम बात करें तो यहां पर इक्यावन पर कांग्रेस नजर आ रही है और बीजेपी उनचास पर। इसके अलावा अगर देखा जाए तो दो अन्य पे है। तेलंगाना की हम बात करें तो यहाँ सात पर बीजेपी है, चौसठ पर कांग्रेस, बीआरएस चवालीस और एआई एमआईएम तीन पर है। यानी ये कहा जा सकता है कि क्लियर तौर पर जिन चार राज्यों की बात हो रही है उन चार राज्यों में से दो में कांग्रेस की सरकार बन रही है, एक में बीजेपी सरकार बनाती हुई नजर आ रही है, वहीं एक पे कांटे की टक्कर। राजस्थान के बारे में फिलहाल कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। बताया जा रहा है कि अशोक गहलोत और सचिन पायलट अपनी ही सीट से पीछे चल रहे हैं। ये बड़ी जानकारी News World India आप तक पहुंचा रहा है। मध्य प्रदेश के रुझानों में बीजेपी गरजी है। मध्य प्रदेश के ताजा रुझानों में बीजेपी को प्रचंड बहुमत मिलता नजर आ रहा है। बीजेपी एक सौ इक्यावन सीटों पर बढ़त अभी तक बनाए हुए है, वहीं कांग्रेस अठहत्तर सीटों पर आगे चल रही है। अन्य को एक सीट पर बहुमत मिली हुई है। वहीं एमपी में बीजेपी को लगातार बढ़त मिल रही है। चुनावी आयोग के आंकड़ों के मुताबिक मध्य प्रदेश में बीजेपी आगे लगातार बनी हुई है। वहीं राजस्थान की हम बात करें तो राजस्थान में यहां बीजेपी चीफ सीपी जोशी कहते हुए नजर आए हैं कि हम 135 सीटें जीतने वाले हैं। राजस्थान बीजेपी चीफ सीपी जोशी ने राज्य के चुनावी नतीजों पर सामने आए शुरुआती रुझानों को लेकर बड़ी बात कह दी। उनका कहना है कि हम 135 सीटें जीतने जा रहे हैं। शुरुआती रुझानों की हम बात करें तो बीजेपी राजस्थान में भी आगे नजर आ रही है। शिवराज सिंह चौहान ने वोटों की गिनती के दौरान ट्वीट कर कहा कि भारत माता की जय, जनता जनार्दन की जय। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के नतीजे आ रहे हैं और मुझे विश्वास है कि जनता के आशीर्वाद और आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कुशल नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत के साथ फिर से सरकार बनाने जा रही है और कुछ ऐसी तस्वीर फिलहाल नजर आ रही है।
कांग्रेस को कहीं ना कहीं बड़ा झटका मध्य प्रदेश में लग रहा है। आपको बता दें कि कमलनाथ ने एक वीडियो भी जारी किया था एग्जिट पोल के बाद, उनका बीजेपी पर यह आरोप था कि बीजेपी विधायक खरीदने के लिए पूरी तरह से तैयार बैठी है, लेकिन जिस तरह के रुझान सामने आ रहे हैं उससे तो बीजेपी ने क्लीन स्वीप कर दिया है। तेलंगाना की हम बात करें तो तेलंगाना के रुझानों में कांग्रेस बहुमत के पार है। तेलंगाना की 119 सीटों पर सामने आए रुझानों में कांग्रेस को बहुमत मिलता हुआ नजर आ रहा है। चौसठ सीटों पर कांग्रेस नजर आ रही है, बीआरएस को 44 सीटें मिल रही हैं और बीजेपी को 5 सीटों से ही संतुष्टि करनी पड़ रही है। एआईएमआईएम को 5 सीटों पर बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है। छत्तीसगढ़ के रुझानों में क्लोज फाइट नजर आ रही है। छत्तीसगढ़ की शुरुआती रुझानों में क्लोज फाइट दिख रही है। 90 सीटों पर आए रुझानों में बीजेपी को 44 और कांग्रेस को 45 सीटों पर बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है। एक अन्य सीट पर है, यानी कि धीरे धीरे जैसे जैसे बैलेट पेपर और ईवीएम मशीन की गिनती शुरू हो रही है, जो रिजल्ट सामने आ रहा है, जो रुझान सामने आ रहे हैं, उससे कहा जा सकता है कि फिलहाल कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी, क्योंकि कहीं भी अगर जीत हार का अंतर जो नजर आ रहा है वो बहुत ही कम नजर आ रहा है। आगे भी अपडेट के लिए आप बने रहिए News World India के साथ।